Namaskar dosto, मैं चेतन भोला आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel BHOLA MechTech में। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है carburetor कैसे काम करता है practically. तो ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं carburetor है, just have a look of this. इसमें सबसे पहले आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ये अंदर पूरी एक होलो वेंचुरी ट्यूब है जिसके अंदर यहाँ पे एरिया ज़्यादा है, बीच में एरिया कम है, फिर यहाँ पे एरिया थोड़ा सा ज़्यादा है। तो ये एक वेंचुरी ट्यूब बनती है। उसके बाद यहाँ पे आप ये जो चीज़ देख रहे हैं, यहाँ पे एक्सीलेटर वॉल्व आता है, इसके अंदर यहाँ से ये होलो है, इसके अंदर एक्सीलेटर वॉल्व आ रहा है। उसके बाद ये जो चीज़ है ये float chamber है, इसके अंदर फ्लोट रहता है और फ्यूल रहता है सारा। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं चौक वॉल्व है, चौक के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चौक वॉल्व है। और ये आपका यहाँ से आपकी जो भी हमारा क्या कहते हैं ई जी आर के लिए पाइप जाता है, जिसके थ्रू हमारी वो गैसेस भेजता है, एग्जॉस्ट गैसेस को रिसर्कुलेट करता है। और यहाँ से आपका फ्यूल जाता है इसके अंदर। ओके, तो फिर शुरू करते हैं कि जैसे ही आपका पिस्टन नीचे की तरफ मूव करता है तो यहाँ से एयर रश करना स्टार्ट करती है आपके वेंचुरी के थ्रू। इस वाले ये आपका फिल्टर से, एयर फिल्टर से कनेक्टेड रहता है, यहाँ से आपकी सारी वो एयर रश करना स्टार्ट करती है। जब यहाँ पे एयर रश करना स्टार्ट करती है, यहाँ पे एरिया ज़्यादा होने की वजह से वेलोसिटी कम होती है, और यहाँ पे एरिया कम होने की वजह से वेलोसिटी ज़्यादा होती है। जब यहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा होती है तो प्रेशर कम होता है। प्रेशर कम होने की वजह से क्या करता है कि आप ये जो देख सकते हैं यहाँ पे ये जो चीज़ है, ये वाला जो एक्सट्रूडेड पार्ट है, ये हमारे नीचे से पाइप आ रही है जिसके थ्रू हमारा यहाँ से फ्यूल उठकर लो प्रेशर की तरफ मूव करता है, और लो प्रेशर होने की वजह से यहाँ से फ्यूल हमारा निकलकर एयर के साथ रिसर्कुलेट मतलब मिक्सचर बना लेता है। उसके बाद जब लेकिन अगर फ्यूल की डिमांड ज़्यादा हो तो क्या होता है कि ये वाला जो पाइप है, इस वाले पाइप के थ्रू भी हमारा फ्यूल जाने लगता है। इस इसके अंदर, इस चैम्बर के अंदर आप देख सकते हैं ये जो पार्ट है ना, इतना जो एक्सट्रूडेड पार्ट है, इसके थ्रू हमारे फ्यूल एंटर कर एंटर कर जाता है। और ये जो स्क्रू है इसके थ्रू आप आइडलिंग वो कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं कि आपको आइडलिंग में कितना आरपीएम में कितना फ्यूल भेजना है, उस हिसाब से आपका सेट हो जाता है यहाँ पे। तो अब आते हैं चौक। चौक कैसे कम करता है। चौक जब आप नॉर्मली गाड़ी बाइक चलाते हैं या फिर गाड़ी चलाते हैं तो क्या होता है कि यहाँ पे ये वॉल्व इस पोजीशन में होता है और यहाँ से मैक्सिमम एयर सक करी जाती है, मैक्सिमम एयर जितनी भी जा रही होती है वो एंटर करती है। लेकिन जब आपकी बाइक कई बार नहीं चलती है क्योंकि उसमें एयर फ्यूल मिक्सचर थोड़ा लीन होता है, तो रिच उस एयर फ्यूल मिक्सचर को रिच करने के लिए क्या करते हैं, हम इस वॉल को बंद कर देते हैं। जब आप इस वॉल को बंद कर देंगे तो जो जो भी एयर एयर जो भी एयर है वो यहाँ इन दो, सिर्फ इन दो वॉल के, इन दो ओपनिंग के थ्रू एंटर करती है। जब ये ये एयर इन दोनों के एंटर, थ्रू एंटर करती है तो एयर की मात्रा बहुत कम होती है, एयर की मात्रा कम होती है लेकिन फ्यूल उतना ही आ रहा होता है। तो इससे क्या होता है कि हमारा रिच मिक्सचर बन जाता है, क्योंकि इसमें एयर फ्यूल मिक्सचर में एयर की परसेंटेज बहुत कम हो जाती है और फ्यूल की परसेंटेज ज़्यादा होती है। और जब ये ये चीज़ हमारी इंजन में जाती है, उसके बाद कम्बशन किया जाता है तो क्या होता है कि मैक्सिमम हमें पावर मिलती है उस टाइम पर, और इससे इंजन जल्दी चल जाता है हमारा। इस, ऐसे इस तरह से ये वो हमारा चौक वॉल काम करता है। बाकी मैं आपको फ्लोट दिखाना चाहूँगा, फ्लोट किस तरह से काम करता है। ये जो आप देख रहे हैं इसके अंदर, ये जो हमारा float chamber है, इसके अंदर हमारा पूरा फ्यूल भरा रहता है इसके अंदर। और ये जो पाइप देख रहे हैं इसमें जो भी फ्यूल के अंदर जो भी इम्प्योरिटीज़ फ्लोट कर रही होती हैं, जैसे कई बार पानी चला जाता है हमारा फ्यूल के साथ साथ अंदर, तो क्या होता है वो पानी ऊपर फ्लोट करता है, और जो ऊपर फ्लोट करता है वो सारी चीज़ें इसके थ्रू हमारे नीचे इस वाले पोर्ट के थ्रू बाहर निकल जाती है। ठीक है, उसके बाद जो ये चीज़ें आप देख सकते हैं, ये दोनों वो वाले फ्यूल के लिए जो एंटर कर रहे थे उस वेंचुरी के अंदर, उन दोनों के ये पाइप हैं जो इस float chamber के अंदर हैं। उसके बाद ये जो फ्लोट है, फ्लोट आप देख सकते हैं पूरा हिलता है इस तरह से। तो जब आपका फ्यूल लेवल ऊपर उठता है, ये फ्यूल के साथ ऊपर उठता है, ये फ्लोटिंग है, इसके अंदर हवा है, इस वजह से ये फ्यूल के साथ साथ ऊपर उठ जाता है। जब ये फ्यूल के साथ साथ ऊपर उठता है तो क्या होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, शायद यहाँ पे यहाँ पे है ना एक नीडल वॉल लगा हुआ है अंदर की तरफ। वो नीडल वॉल्व भी इसके साथ खुलता और बंद होता है। जब ये ऊपर की तरफ हो जाता है तो नीडल वॉल्व बंद हो जाता है, और जब ये नीचे की तरफ आता है तो नीडल वॉल्व खुल जाता है, जिससे हमारा फ्यूल फ्यूल टैंक से float chamber के अंदर इस वाले इस वाले पोर्ट के थ्रू अंदर आना स्टार्ट कर देते हैं। और जैसे ही फ्यूल पूरा हो जाता है तो ये float chamber, ये नीडल वॉल्व ऊपर हो जाता है और हमारा फ्यूल आना बंद हो जाता है। मैं दिखाना चाहूँगा कि ये कैसे काम करता है। ये हमारा फ्लोट है, ये फ्लोट है और ये आपका नीडल वॉल्व है। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये नीडल वॉल्व है और ये आपका फ्लोट है। तो जब ये ऊपर या नीचे मूव करते हैं तो नीडल वॉल्व ऊपर नीचे होकर इसको खोल देता है। जैसे नीचे होगा तो ये नीडल वॉल्व खुल जाता है और फ्यूल आना स्टार्ट हो जाता है, और ऊपर होता है ये बंद हो जाता है। तो आशा करता हूँ आपको ये मेरी carburetor की वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि पता चले कि ऐसा कुछ हो रहा है यहाँ पे या फिर मैं कुछ समझा रहा हूँ। और थैंक यू गाइस मेरी वीडियोस को देखने के लिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियोस को, क्योंकि सब्सक्राइब करने के लिए तो कोई पैसे लगते नहीं हैं। तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए। और ऐसे ही मैं आगे भी अपनी नॉलेज को शेयर करते रहेंगे हम लोग। और थर्सडे को देखना ना भूलिएगा, मेरे कुछ नई टेक्नोलॉजी के बारे में बताने की कोशिश करूँगा आपको थर्सडे के दिन। Thank you guys.